नमस्कार दोस्तों, great to India YouTube channel में स्वागत है। यह है फ्यूचर लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो आज का अपना जो सेशन है वो कंप्यूटर से रिलेटेड जितने भी टॉप लेवल के एमसीक्यूज़ और जो अपने आने वाली IA vacancy 2022 से रिलेटेड ये मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बैच है, जो अभी ये सारे मिक्स क्वेश्चन के साथ चला रहा हूँ। उसके बाद मैं टॉपिक वाइज एमसीक्यू सीरीज के बैच स्टार्ट करेंगे। और जो अभी जो आने वाले एग्जाम जो है आरआरबी पीओ और आरआरबी क्लर्क, क्लर्क के लिए भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो क्वेश्चन होते हैं ये सारे कंप्यूटर के यही बनते हैं। तो मैंने अभी ये सॉरी मिक्स सीरीज चला रहा हूँ, तो मिक्स सीरीज के बाद मैं टॉपिक वाइज बैच स्टार्ट करूँगा। जो IA 2022 से रिलेटेड जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज है वही रहेगी यहाँ पे। तो चलो क्वेश्चन सबसे पहला स्टार्ट करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिए इस चैनल को। चलो सबसे पहला क्वेश्चन सॉरी 61, जो हमने अभी तक 1 से 60 तक क्वेश्चन सीरीज कर चुके हैं। 61 क्वेश्चन, डेटा का एक निशान है जिसे आप उपयोग करते समय बनाते हैं वो इंटरनेट, मतलब is trail of data you create while using the internet. तो ये जो इंटरनेट होता है जो ट्रायल के लिए जो यूज किया जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं? डिजिटल फुटप्रिंट। क्या कहा जाता है? डिजिटल फुटप्रिंट। सही आंसर होगा सी। ईडी का मतलब होता है इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज, मतलब ऑनलाइन जो माध्यम होता है जिससे हम कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते हैं, जिसे इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज कहा जाता है। इलेक्ट्रॉनिक डेटा इंटरचेंज, तो ये इसकी फुल फॉर्म हो गई। Next, which is small icon that identify website जब वेब ब्राउजर, मतलब यहाँ जो एक छोटा सा आइकन है जो वेब ब्राउजर में एक वेबसाइट की पहचान करता है और उसे ब्राउजर में, तो ब्राउजर में जो है अपने जो स्मॉल आइकन होता है that identifier of a website, तो आइडेंटिफाई जो वेबसाइट करता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है ये। तो उससे हम बोलते हैं फेविकॉन। क्या बोलते हैं? फेविकॉन। सही answer C. Is collection of computer working together to perform various task, के संगणक का एक संग्रह है जो एक साथ काम करता है और विभिन्न कार्य करता रहता है, तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है ग्रिड कंप्यूटिंग। क्या कहा जाता है? ग्रिड कंप्यूटिंग। सही answer A. Is a specific kind of network topology which all of the various device in the network are connected at single cable और लाइन। सिंगल केबल और लाइन से मतलब एक विशिष्ट प्रकार का एक नेटवर्क टोपोलॉजी है जिसमें सभी नेटवर्क विभिन्न प्रकार के उपकरण एकल से जुड़े हैं जो केबल और लाइन से। तो यहाँ पे जो टोपोलॉजी होती है वो कौन सी टोपोलॉजी होती है? वो टोपोलॉजी होती है जो बस टोपोलॉजी होती है। कौन सी topology? Bus topology. Bus topology में क्या होता है? एक सिंगल लाइन होती है और उसके माध्यम से सारे कंप्यूटर कनेक्ट किए जाते हैं जो एक सिंगल सीरियल लाइन के। तो ये जो नोड होती है उससे इस तरीके से। और स्टार टोपोलॉजी में क्या होता है? वन कंप्यूटर होता है, उसी कंप्यूटर से सारे कंप्यूटर कनेक्ट किए जाता है। तो ये जो बीच में जो होता है यहाँ, ये सेंट्रल कंप्यूटर कहलाता है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और यहाँ पे सही answer B.
कौन सी टोपोलॉजी रैखिक बस और स्टार विशेषताओं को जोड़ती है, वो टोपोलॉजी कौन सी है? तो यहाँ पे ये जो टोपोलॉजी होगी वो कौन सी टोपोलॉजी होती है, वो होती है ट्री टोपोलॉजी। कौन सी topology? Tree. In topology every node has dedicated point to point link every other node. मतलब टोपोलॉजी में प्रत्येक नोड के लिए एक समर्पित बिंदु होता है जो हर एक दूसरे नोड के लिए एक बिंदु लिंक होता है। तो हर एक पॉइंट के लिए जो होता है वो कौन सी टोपोलॉजी होती है, तो वो होती है मेश टोपोलॉजी। कौन सी टोपोलॉजी? मेश टोपोलॉजी। सही आंसर होगा सी। 67 माइक्रोसॉफ्ट विंडोज के नवीनतम संस्करण में एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के विभिन्न आइकन किस पट्टी में पाए जाते हैं? तो माइक्रोसॉफ्ट विंडोज का जो नवीनतम जो संस्करण है वो कहाँ पाया जाता है, तो वो आपको ध्यान होना चाहिए, जो होता है स्टार्ट मेन्यू में। कहाँ होता है? स्टार्ट मेन्यू में। सही आंसर होगा ए। एक cross over cable is used, मतलब एक क्रॉस ओवर केबल का उपयोग किया जाता है। तो क्रॉस ओवर केबल का जो उपयोग किया जाता है वो कहाँ किया जाता है, तो वो किया जाता है देखो connect the two computer directly, मतलब जो कंप्यूटर जो दो कंप्यूटर होते हैं उस आपस में डायरेक्टली कनेक्ट करने के लिए। कनेक्टेड डीटी और डीसी डिवाइस के लिए, connect the router LAN port switch and hub के लिए भी होता है। Connect to switch hub and using the normal port. तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ई। तो 68 का सही आंसर है ई। 69 69 क्वेश्चन कह रहा है which cloud computing environment that use the mix on premises private cloud and third party and public cloud service with orchestration between the two perform and is particularly valuable dynamic high highly changeable workload. तो मतलब ये कह रहा है कि क्लाउड कौन सा क्लाउड कंप्यूटिंग वातावरण है जो दो प्लेटफॉर्म के बीच ऑर्केस्ट्रेशन के साथ ऑन प्रीमाइजेशन और निजी क्लाउड और थर्ड पार्टी और पब्लिक क्लाउड सेवाओं को मिश्रण का उपयोग करता है। तो वो कौन सा क्लाउड होता है वो आपको बताना है। तो यहाँ पे जो सिक्सटी थ्री सॉरी सिक्सटी नाइन का जो सही आंसर होगा तो वो क्या होगा, यहाँ पे वो उससे बोलते हैं हाइब्रिड क्लाउड। कौन सा क्लाउड बोला जाता है? Hybrid cloud. If a virus attack modify itself other program to then it is called, मतलब यदि ये कोई वायरस खुद और अन्य प्रोग्राम को हमला या संशोधित करता है तो उसे क्या कहा जाता है, तो वो कौन सा है, उसे क्या कहा जाता है, ये पॉलीमॉर्फिक वायरस कहा जाता है। सही आंसर ए। वाईफाई के माध्यम से वायरलेस नेटवर्क के माध्यम से एक उच्च गति स्थानीय क्षेत्र नेटवर्क को जोड़ने के लिए एक मानक विधि है और वाईफाई का विस्तार करता है। तो यहाँ पे जो वाईफाई का विस्तार का मतलब यहाँ वाईफाई की जो फुल फॉर्म होती है वो क्या होती है वो आपको पता होना चाहिए। तो वाईफाई की जो फुल फॉर्म है वो है वायरलेस फिडिलिटी। सही आंसर होगा C. 72 which of the following layer and responsible authentication of OSI layer. तो ये कह रहा है ओएसआई परतों में प्रमाणीकरण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी परत जिम्मेदार होती है। तो ऑथेंटिफिकेशन के लिए कौन सी होती है, तो आपको यहाँ पे ध्यान होना चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट, जिसे हम बोलते हैं सेशन लेयर।
जो एक सुरक्षा प्रणाली है जिसका पता लगाने और प्रतिवाद करने के लिए बनाए गए हैं। कंप्यूटर सिस्टम का अनधिकृत उपयोग क्या है? तो अनधिकृत जो उपयोग होता है तो उससे क्या कहा जाता है? उससे कहा जाता है हनीपोट। क्या कहा जाता है? Honeypot. Is the act posting sending option message over the internet, मतलब अपमानजनक संदेश पोस्ट करने या भेजने का कार्य इंटरनेट पर क्या कहलाता है ये? तो ये जो कहलाता है ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है फ्लेमिंग। क्या कहलाता है? फ्लेमिंग। तो वेरी यहाँ पे ध्यान रखना जो ऑफेंसिव मैसेज जो होता है। कौन सा शब्द ईमेल संदेशों का वर्णन करता है जो आमतौर पर होते हैं जो अवांछित लेकिन स्पैम की परिभाषा फिट नहीं है? तो स्पैम की परिभाषा जो फिट नहीं है वो बताना यहाँ पे। तो यहाँ पे जो 75 का सही आंसर होगा वो होगा ग्रे मेल। क्या होगा? ग्रे मेल। सही आंसर ए। टोपोलॉजी में प्रत्येक कार्य केंद्र से जुड़ा हुआ होता है जो सीधे दूसरों के लिए है। तो मतलब यहाँ पे कह रहे हैं in the topology each work station connected directly each of the other. तो ये directly each of the other जिसे हम बोलते हैं फुल मैश। क्या बोला जाता है? फुल मैश। सही आंसर ए। टोपोलॉजी में कुछ वर्क स्टेशन जुड़े हुए हैं और अन्य सभी और कुछ केवल उन दूसरों से जुड़े हुए हैं। नोड जिसके साथ सबसे अधिक डेटा का आदान प्रदान करते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे ही उसे जो कहा जाता है उसे कहा जाता है पार्टियल मेश। सही आंसर होगा बी। नेटवर्क टोपोलॉजी क्या नाम है जिसमें बी डायरेक्शनल मतलब बी डायरेक्शनल प्रत्येक संभव नोड के बीच लिंक है। तो बाई डायरेक्शनल जो होता है, सॉरी बाई डायरेक्शनल था, तो bidirectional link between the possible node जो होते हैं वो किसमें होते हैं? तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना वो टोपोलॉजी जो होती है वो होती है मेश टोपोलॉजी। कौन सी होती है? Mesh topology. Which physical layer device use enlarge the area cover by single LAN segment. ये कह रहा है सिंगल लैन सेगमेंट द्वारा कवर किए गए क्षेत्रों को बड़ा करने के लिए किस भौतिक परत के उपकरणों का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे कौन कौन से उपकरण यूज किए जाते हैं? तो यहाँ पे जो किए जाते हैं वो किया जाता है हब और एक रिपीटर। कौन सा? हब और रिपीटर। तो सही आंसर होगा इसका सी। तो हब और रिपीटर जो होता है यहाँ पे कवर किया जाता है। A is computer network that usually span the city और लार्ज कैंपस, मतलब एक कंप्यूटर एक कंप्यूटर आमतौर पर एक शहर या एक बड़े परिसर में फैला होता है। तो एक शहर में कौन सा फैला होता है, इसमें से कौन सा नेटवर्क होता है? तो वो जो नेटवर्क है वो है मैन। कौन सा नेटवर्क है? मैन। मैन का फुल फॉर्म जो होता है वो होता है metropolitan area network. Metropolitan area network, area network.
Network is the arrangement various element जैसे लिंक, नोड, ईटीसी और कंप्यूटर नेटवर्क। मतलब एक कह रहा है नेटवर्क एक कंप्यूटर नेटवर्क के विभिन्न तत्वों जैसे लिंक, नोड आदि की व्यवस्था है, तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो कहा जाता है उसे कहा जाता है टोपोलॉजी। क्या कहा जाता है? Topology. Which of the following is not example और मैलिशियस सॉफ्टवेयर, के निम्न में से कौन सा दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर के लिए एक उदाहरण नहीं है? तो यहाँ जो उदाहरण नहीं है वो कौन सा नहीं है? देखो वॉर्म ये भी होता है, टॉर्जन होता है, एडवेयर एडवर्टाइजमेंट के लिए होता है। तो यहाँ पे जो सही आंसर होगा इसका नन ऑफ दिस, सही आंसर ई होगा। 83 Granting a outside organization access internet web page often the implemented using, मतलब इंटरनेट के वेब पेजों के लिए एक बाहरी संगठन एक्सेस प्रदान करना अक्सर का उपयोग करने के लिए लागू किया जाता है। तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है एक्स्ट्रा नेट। क्या कहा जाता है? एक्स्ट्रा नेट। सही आंसर होगा ए। वेब पेज पर एक्सेस डेटा होस्ट करने वाले एप्लीकेशन विकसित करने के लिए आप किस एक्सेस फीचर्स का उपयोग करते हैं? तो ये कौन सा एक्सेस फीचर्स का उपयोग किया जाता है? तो वो जो उपयोग किया जाता है वो किया जाता है डेटा एक्सेस प्लेट का। सही आंसर होगा उसका बी। 85 आईसीएमपी का पूरा नाम। आईसीएमपी का जो पूरा नाम है वो क्या है? तो वो है यहाँ पे internet control message protocol. Internet control message protocol. निम्नलिखित में से कौन सा एक गैर लाभकारी निगम आईपी पते पर आवंटित करने और प्रबंधित करने के लिए जिम्मेदार है और डोमेन नेम का सिस्टम है? तो यहाँ डोमेन नेम का जो सिस्टम है वो कौन सा है? तो वो जो है वो है आई सी ए एन एन। सही आंसर होगा सी। जब कहीं ब्राउजर के लिए एक वेबसाइट विकसित की जाती है तो यह वेबसाइट कहा जाता है। तो इस वेबसाइट को क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है, यहाँ पे ध्यान रखना वेरी इंपॉर्टेंट, जिसे हम कहा जाता है क्रॉस ब्राउजर। क्या कहा जाता है? Cross browser. The protocol use star topology. Star topology में कौन सा प्रोटोकॉल यूज किया जाता है यहाँ पे? तो स्टार टोपोलॉजी में जो प्रोटोकॉल यूज किया जाता है वो इथरनेट और टोकन रिंग। सही आंसर सी। 89 रिंग टोपोलॉजी को लागू करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला प्रोटोकॉल। तो रिंग टोपोलॉजी में जो प्रोटोकॉल जो यूज किया जाता है तो वो कौन सा किया जाता है? इसमें किया जाता है फाइबर डिस्ट्रीब्यूटेड डेटा इंटरफेस मतलब एफडीडीआई और टोकन रिंग। सही आंसर होगा इसका सी। 90 केंद्रीय रेखा के प्रारंभ और अंत में स्थित है और आदेश नेटवर्क के आसपास उछल से डेटा को रोकने के लिए। तो ये कह रहे is located the start and end the centre line in order prevent data from bouncing around the network. तो उसे हम क्या कहा जाता है? उससे कहा जाता है टर्मिनेटर। सही आंसर होगा ए। क्या होगा? ए। तो आज की अपनी जो आई की क्लास यहाँ पे एंड करते हैं एमसीक्यू सीरीज की। तो आगे अभी हम क्वेश्चन अभी जैसे 90 तक हो गए, इसके आगे की सीरीज हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो आज के इस सेशन को यहीं समाप्त करते हैं। Thank you.